भाई हमारा देश है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, वो अपनी बात तो नहीं कहा। अब समझिए माता सावित्रीबाई फुले कौन है भाई, जो नारी शक्ति की और नारी शिक्षा की प्रतीक है। इस देश में प्रथम नारी होना और उस उस अछूत समाज की नारी होकर के पढ़ाई, नारी शिक्षा का एक संदेश देना, जो जिनको दो दो साड़ी लेकर के जाना पड़ता था स्कूल में, बीबी फातिमा शेख उसको उसका संरक्षण करती थी। आज उनका जन्मदिन मना के आया हूं। तो मैं मैं एक बात कह रहा हूं कि साहब दो साड़ी क्यों? गंदगी और यहां तक कि बिष्ठा भी फेंका जाता था। अब समझिए जरा उनकी पीड़ा को, और उनकी पीड़ा से निकली बातें अगर हम कहते हैं जीविका एक यक्ष प्रश्न है कि नहीं हमारे बेरोजगारों के सामने। अगर स्कूल के रास्ते लोग नहीं जाएंगे, मंदिर आस्था का विषय है, मैं ये कह रहा हूं, लेकिन जिस मंदिर में सबरी और एकलव्य के बेटा को जाने पर रोक दी जाती हो, उस मंदिर का क्या करोगे भाई? या देखिए मेरे सामने है, है किसी के पास जवाब? बीबीसी न्यूज का है कि भाई कोविंद साहब के साथ दुर्व्यवहार हुआ। राष्ट्रपति, तत्कालीन राष्ट्रपति, मैं आपके माध्यम से फिर पुनः चुनौती देता हूं, है किसी को हिम्मत? रोकने वाले के खिलाफ क्या कार्रवाई किया बताओ? देश के राष्ट्रपति धर्मपत्नी के साथ गए, बीबीसी न्यूज है, कोई ऐसे सड़क पर है, और उसको साहब तुमने मंदिर में जाने से रोक दिया, उसके खिलाफ नोटिस हुआ। ये उस समय के राष्ट्रपति, अभी तत्कालीन राष्ट्रपति, देखिए मैंने रवि विष्णु जा सकते हैं, है ना, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जा सकते हैं मंदिर के गर्भगृह तक, मगर राष्ट्र राष्ट्रपति चूंकि एक आदिवासी समाज की है तो उसको गर्भगृह में जाने से रोका जाता है। है किसी के पास जवाब इसका? जीतन बाबू मांझी, जनसत्ता का रिपोर्टिंग है। जीतन बाबू मांझी मधुबनी के दुर्गा मंदिर में पूजा करने गए, इनको रोका गया, रोका नहीं गया, मुख्यमंत्री थे तो पूजा तो कर लिए, मगर गंगा जल से लोगों ने धोया। ये सबको मालूम, आपको भी मालूम। सत्तर के दशक में तब के केंद्रीय मंत्री बाबू जगजीवन राम जब बनारस में डॉक्टर संपूर्णानंद की मूर्ति का अनावरण किए तो संप्रदायवादियों ने उसको गंगा जल से धोया। कमाल है, अड़तालीस साल बाद भी वही हो रहा है और उस पर लोगों का जुबान नहीं खुलता है। इसलिए आपके माध्यम से मेरा कहना है कि मैं Bihar के मोदी जी और भाजपाइयों से कहना चाहता हूं, क्या आपको एकलव्य और सबरी के बेटे का वोट नहीं चाहिए? क्या आप उसको जब चंदा और श्रम की जरूरत पड़ेगी, वोट की जरूरत पड़े पड़ेगी तभी उसको हिंदू बनाओगे, बाकी मंदिर में घुसने नहीं दोगे? ये बड़ा उदाहरण है। राष्ट्रपति और मुख्यमंत्री को तुम धो देते हो, घुसने नहीं देते हो। तो हजारों साल से जो सता गए लोग हैं उनको आज भी सता करके तुम और उसको ठग करके गांव गांव में अच्छा चल रहा है। अब समझ लीजिए क्या हो रहा है। तो मेरा यह स्पष्ट मानना है कि ऐसे लोगों से देश को खतरा है और जीविका बेरोजगारों के एक बड़ा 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 साधन है। जीविका का और जीविका बिना स्कूल गए हुए हो नहीं सकता है। तो महाविद्यालयों, माता सबरी ने अगर प्रभु श्री राम जी को सबरी के प्रभु श्री राम जी को झूठे बैर खिलाए तो उनको कोई आपत्ति नहीं, मगर हमको आज भी आपत्ति हो रही है हमारे लोगों को,
मंत्री जी एक सवाल है आप।
हमको आज भी आपत्ति है। तो सीधी तौर पर इस तरह के लोगों से कहना चाहता हूं और खास करके Bihar के मोदी जी से कि क्या आपको और भाजपाइयों से, क्या आपको महाविद्यालयों और स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों और उनके माता-पिता का वोट नहीं चाहिए? कोई बात नहीं, हम पूजा करते हैं तो हम ऐसे चरित्र की पूजा करते हैं जिसको इस जगत के लोग नमन करेंगे। देखिए एक जज बताता हूं, मार्टिन किंग लूथर को मैं बदल लूंगा क्या? मार्टिन किंग लूथर ने कहा, देश जहां सियासत धार्मिक मसले पैदा करते हैं, समझो उसको गलत लोग चला रहे हैं। देश जहां सियासत धर्म, धार्मिक मसले को शांत करता है, वह देश महान होता है। मैंने नहीं कहा ना। अब Abraham Lincoln, Nelson Mandela, Martin King Luther, सबको कह दो कि फालतू है। तो नफरतवादी, संप्रदायवादी, मनुवादी ताकतों से हमारे पुरखे भी लड़े हैं। हम समाजवादी को लड़ना है, जीवन पर्यंत लड़ूंगा।